नमस्कार मैं रंजया सैनी और आप देख रहें बिजनोर एक्स्प्रीस नजियोबाद के ग्राम अलिपुरा में चाचा भती जी की लड़ाई थाने तक पहुँच गई दरसल चाचा ने मामुली कहा सुनी के बाद भती जी की पिटाई कर दी पिडित महिला ने थाने में तहरीर देकर आरोपी चाचा के खिलाब कारवाही की मांग की पिडित ने कहा चाचा से हमारा कोई लेना देना नहीं है छोड़ी छोटी बातों को लेकर वै आए दिन जगडते रहते हैं आज महले के ही कुछ व्यक्तियों द्वारा घर के सामने खड़े होने को लेकर चाचा ने भती जी के साथ जमकर की मार पिड पिड पिलिस ने तहरी लेकर जाच कर कारवाही शुरू कर दी है वही आरोपी चाचा का कहना है कि उनके उपर जूटा आरोप लगाया जा रहा है दोनों पक्षों की ओर से पुलिस को तहरी दे दी गई है वही अलिपुरा ग्राम परधान आसिफ ने बताया दोनों पक्षों में समझोते की बात चल रही है आप पलोसी है क्या हुआ था ये बताईए आप पलोसी है क्या हुआ था ये बताईए मैंने यहां पर खड़ी हो गई एक लड़गा था यहां पर खड़ादा हो तो मैं वह हचने लगा पर मैं उसे देखका हशी भी नहीं कि उपर से ना गाली बख रहा है तो मैं जब घर पर चली रही है मैंने के फैर बताओ आप कौन से हैं तो इन्हें कहा कि उत्राज का लड़गा था यहां पर यहां पर एक लड़गा नाम का लड़गा खड़ था किसने मारा है आपको एक किसने मारा है और किसने मारा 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 और किसने मा कहां गई थी आप कहां थाने जी ताने गई थी में कोई सिसने वा रहा है आपको और कौन थान के साथ बस यह जादा वह कर रहा है थे मतलब कि अगर इसे नहीं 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 क्या हां कि हम अपने बेल में कुछ भी कह रहे हैं आपको पर आरोफ लगा रहा है क्यों मारा आपको पर आरोफ है आपको पर आरोफ है आपने मारा है अगर मेरे मारा तो महले बाले से पूछो में मारा हूँ तो प्रदान के लिए प्रिशनावर की सभी ताजाख कबरों से जड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को बेल आइकन पर क्लिक कर सब्सक्राइब करें